जय श्री कृष्णा, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों जय माता दी, आप कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। उम्मीद करते हैं माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करे। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य ही लिखें। तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है, अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के टाइम ये दो लक्षण दिखाई देते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपके गर्भ में जो शिशु पल रहा है वो एक लड़का ही है। तो दोस्तों काफ़ी सारी जो बुजुर्ग महिलाएं होती हैं वो अक्सर बताया करती हैं कि आने वाली संतान क्या है, वो पेट को देख कर के बता देती हैं लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों हम हर वीडियो में बोलते हैं कि कोई भी जो लक्षण होता है वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, बस अंदाज़ा लगा सकते हैं, अपनी उत्सुकता को कम कर सकते हैं। बस हमारा इतना ही उद्देश्य होता है, हमारा गलत उद्देश्य नहीं होता है। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल बटन को दबाएं मेरी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। इस वीडियो को सिर्फ और सिर्फ आप एजुकेशन पर्पज़ के तौर पर ही देखें। आइए दोस्तों जान लेते हैं इस पहले लक्षण के बारे में। अगर आप जैसे ही बेड से उतरती हैं और आपके जो पीछे की जो एड़ी होती है उनके ऊपर की जो नस होती हैं अगर वो बहुत ज़्यादा दर्द करती हैं, बहुत ज़्यादा खिंचाव होता है उनमें, तो ऐसा माना जाता है, ऐसी बुजुर्ग महिलाएं कहती हैं कि ये आने वाली संतान एक बेटा होने का इशारा होता है और ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों अगर आपके पैरों में सुन्नपन रहता है, बहुत ज़्यादा झंझनाहट रहती है, सुन्नपन आ जाता है एकदम, या फिर आप जैसे खड़ी हो और खड़ी की खड़ी ही रह जाती हो, आपकी जो आपकी जो पीढ़ी है इनमें जो नस होती है, अगर आप खड़ी हुई हैं और खड़े के खड़े रह जाती हैं, नस आपकी इतनी तेज़ खिंचती है कि आप पे इधर से उधर हिला भी नहीं जाता। इस तरीके से अगर होता है, अगर बैठी हो, बैठ के एकदम से खड़ी हो रही हो या फिर लेट के एकदम से खड़ी हो रही हो, तो आपकी नस एकदम ऐसे खींचने लगती है, फिर आप टच से मच नहीं हो पाती हो, बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं हिल पाती हो। तो ऐसा माना जाता है, ओल्ड वाइफ महिलाएं बताती हैं इस तरीके से कि ये बेटा होने के टाइम पर बांटा बोला जाता है, इसको बांटा आता है, खैरा भी इसको बोला जाता है, अगर आपके खैरे पैर में ये चीज़ होती है तो। दोस्तों सुन्नपन अगर आपके दोनों पैरों में होती है या हाथों में भी होती है, कई बार सो के जगती है तो सुन्नापन आ जाता है, झंझनाहट सी होने लगती है, तो आपका हाथ को इधर उधर हिला नहीं पाते हैं या पैर को हिला नहीं पाती हैं, तो ऐसा माना जाता है कि ये लड़का होने की ही निशानी होती है। दोस्तों कोई भी जो लक्षण होता है वो हंड्रेड परसेंट तो सही नहीं होता, लेकिन अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जिज्ञासा को कम किया जा सकता है। दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और अपना एक्सपीरियंस हमें ज़रूर दिया करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य ही लिखा करें। दोस्तों जिनकी हाल फिलहाल में ही डिलीवरी हुई है, जिन जिन महिलाओं से ही हमने बात करी थी, उन्होंने ये लक्षण हमने बताया है और हमने सोचा आपके साथ इन लक्षणों को शेयर किया जाए ताकि आप तक ये जानकारी पहुंच सके, आप अपनी जिज्ञासा को कम कर सकें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे आप सभी को।